हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है विप्रो की तरफ से। विप्रो में दोस्तों जो है वो Wilp 2020 के लिए आवेदन मांगे गए हैं, WILP 2020 के लिए, वर्क इंटीग्रेटेड लर्निंग प्रोग्राम। यहाँ पे दोस्तों आप सभी भारतीय इनवाइटेड हैं, ऑनलाइन मोड से आवेदन करना है, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, बिना किसी फीस को पे करे हुए आपको अप्लाई करना है। ऑल इंडिया कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। हर साल की तरह इस बार भी जो है हो रहा है। यहाँ पे जो है आपके टेस्ट लिए जाते हैं, कंडक्ट किए जाते हैं टेस्ट अलग अलग सिटीज़ में, जहाँ पे जाके आपको टेस्ट देना पड़ता है, उसके बाद इंटरव्यू होता है और उसके बाद आपकी सिलेक्शन होती है। क्या सैलरी आपको मिलेगी, कौन कौन एलिजिबल है, कौन से ईयर में पास करी है आपने तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे, शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए। हो सके तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आने वाली जो Job Update है उसकी जानकारी आपको टाइम पे मिल जाए। और एक और चीज़ बता देता हूँ कि विप्रो की तरफ से बीई बीटेक वालों के लिए भी रिक्रूटमेंट निकल चुकी है, लेकिन उसका भी ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक जो है वो जनरेट नहीं हुआ, इसलिए वो वीडियो मैंने नहीं बनाया। आप यहाँ पे जो है इस रिक्रूटमेंट के लिए अभी से अप्लाई कर सकते हैं, इसलिए ये वीडियो को मैंने बनाया है। बाकी अगर आप इसमें एलिजिबल होते हैं तो अप्लाई कर दीजिए। अगर बीई बीटेक वाले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि एक दो दिन में ही जैसे ही लिंक अपडेट हो जाएगा आपको वीडियो मिल जाएगा कि कैसे आपको आवेदन करना है, कौन कौन एलिजिबल होने वाला है। तो ये रिक्रूटमेंट दोस्तों जो है वर्क इंटीग्रेटेड लर्निंग प्रोग्राम 2021 के लिए है। अभी क्या है ये प्रोग्राम? इस प्रोग्राम के थ्रू जो है वो आपको विप्रो कंपनी जो है वो मौका देती है किसी प्रीमियर इंस्टीट्यूट से पढ़ने का, एमटेक करने का, जिस जो कि फुली स्पॉन्सर्ड होता है विप्रो की तरफ से, यानी कि आपको फीस पे नहीं करनी पड़ती है, वो विप्रो पे करता है। उसके साथ साथ आपको विप्रो मौका देता है काम करने का, और इस जो एमटेक है इसके दौरान आप जो है वो काम करते हैं और वहाँ पे जो है आपको अच्छी खासी सैलरी भी मिलती है। कौन कौन एलिजिबल है? बीसीए और बीएससी स्टूडेंट अप्लाई बिल्कुल कर सकते हैं, उसके अलावा और कोई भी अप्लाई नहीं कर सकता है। यहाँ पे दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तरफ देखते हैं कि क्या क्या जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है। 2021 वाले ही एलिजिबल हैं, यानी कि 2020, 2000 अब अगर आपने 19 में कर रखा है तो आप बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं है। जो लोग 2021 में पास आउट होने वाले हैं उनके लिए ये रिक्रूटमेंट है। उसके अलावा दोस्तों टेंथ में आप पास होने चाहिए, ट्वेल्थ में कोई भी क्राइटेरिया मार्क्स का नहीं रखा गया है। ग्रेजुएशन के लिए यहाँ पे जो है 60% के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन आपने करी हुई है, बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी कर रखी है कंप्यूटर साइंस में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, मैथमेटिक्स में, स्टैटिस्टिक्स में, उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स या फिजिक्स में आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अदर क्राइटेरिया की तरफ नज़र डालें तो यहाँ पे जो है वो 3 साल से ज़्यादा का गैप आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में नहीं होना चाहिए। 6 मंथ के अंदर जो है आपने विप्रो का इंटरव्यू जो है वो नहीं दिया होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। अगर इंटरव्यू दिया है तो आप बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं है, सिर्फ सिक्स मंथ के बाद ही आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैंडेटरी है कि आपने कोर मैथमेटिक्स जो है एक सब्जेक्ट पढ़ा होना चाहिए ग्रेजुएशन में, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। बिजनेस मैथ और अप्लाइड मैथ जो है वो कंसीडर नहीं करे जाएंगे एज ए कोर मैथमेटिक्स, तो ये चीज़ भी ध्यान में रखिएगा। बाकी रेगुलर कॉलेज में जाके आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कंप्लीट होनी चाहिए। अगर आपने जो है वो किसी तरह की कॉरस्पॉन्डेंस एजुकेशन ले रखी है, आप बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं है। किसी भी तरह का गैप जो है वो ग्रेजुएशन में आपके नहीं होना चाहिए। क्वालिफिकेशन में अगर आपने तीन साल से ज़्यादा का गैप दिया है तो भी आप एलिजिबल नहीं है। उसके अलावा दोस्तों जो है यहाँ पे स्टाइपेंड की बात करें तो पहले साल आपको 15,000 प्लस ये जो है वो 488 लिखा गया है। बाकी अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 20,000 के आसपास आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा। बाकी चौथे साल में जो है आपको 23,000 जो है वो स्टाइपेंड उनकी तरफ से पर मंथ जो है वो दिया जाएगा। बाकी ये सर्विस एग्रीमेंट है, इसके बारे में जो है वो बात नहीं करते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट होगा जो कि 80 मिनट का जो है आपका होने वाला है। उसके बाद एप्टीट्यूड टेस्ट जिसमें कि एनालिटिकल, क्वांटिटेटिव वगैरह इस सेक्शन के 20 मिनट जो है वो होंगे, जिसमें कि 20 क्वेश्चंस आएंगे। रिटन कम्युनिकेशन टेस्ट होगा 20 मिनट का। उसके बाद जो है आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, टेक्निकल इंटरव्यू, एचआर इंटरव्यू, उसी के थ्रू जो है वो सिलेक्शन होगा। उसके अलावा दोस्तों बात करें यहाँ पे जो है लास्ट डेट की, तो 10 दिसंबर तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बाकी बात करें ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट की तो 14 से लेकर 18 दिसंबर के बीच में ये होने वाला है। बाकी अगर आपको कुछ भी पूछना है उनसे तो आप इस ईमेल पे उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप जानकारी ले सकते हैं WILP इस प्रोग्राम के बारे में। बाकी अगर आपको अप्लाई करने में कोई परेशानी आती है तो भी आप यहाँ पे उनसे जो है वो जानकारी ले सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे जो है वो क्लिक कर देना है। यहाँ पे लिंक दे रखा है, अलग से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप दोबारा से जो है वो सारी चीज़ें रीड कर सकते हैं, आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपको इसके लिए आवेदन करना है या नहीं करना है। अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे अप्लाई पे जो है वो क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों अप्लाई पे क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पे ईमेल लगा के ये इंस्ट्रक्शंस जो है वो रीड कर लीजिए। करने के बाद आप नीचे आके नेक्स्ट करते जाइए और इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर दीजिए। अभी एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के बाद, सबमिट करने के बाद क्या प्रोसेस रहता है, तो यहाँ पे दोस्तों वो लोग जो है वो कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट करेंगे। जो जो कैंडिडेट उनको लगेगा कि एलिजिबल है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग जब अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे कई बार 2020 का भी ऑप्शन शो होता है, तो वो लोग 2020 वाले भी अप्लाई कर देते हैं। तो उनको शॉर्टलिस्टेड करना पड़ता है कैंडिडेट को, और जो कैंडिडेट जो है वो शॉर्टलिस्टेड होंगे उनको वो ईमेल के थ्रू बताएंगे। किसी भी तरह की जो है वो हार्ड कॉपी आपके पास किसी भी चीज़ की नहीं आएगी, कोई लेटर वगैरह कुछ नहीं आएगा। आपको ईमेल के थ्रू बता दिया जाएगा कि आपकी जो है वो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट की लिस्ट जो है उसमें आपका नाम आ चुका है, और आपको फिर आगे का प्रोसेस बताया जाएगा कि किस दिन आपका असेसमेंट टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद असेसमेंट टेस्ट को पास करने के बाद इंटरव्यू किस दिन होगा, ये सारी चीज़ें आपको ईमेल के थ्रू बता दी जाएंगी। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट और हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को रोज़ाना विजिट करते रहिएगा ताकि आपको जानकारी जैसे ही आए मिल जाए। उसके अलावा दोस्तों जो है और कुछ भी यहाँ पे खास नहीं लिखा गया है। बाकी अगर कुछ छूट गया उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ और ज़रूर अप्लाई करिएगा इस रिक्रूटमेंट के लिए, अच्छी रिक्रूटमेंट है। और विप्रो जैसे इंस्टीट्यूट में अगर आपको काम करने का मौका मिलता है विप्रो जैसी कंपनी में, तो अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और कुछ लोगों का तो ड्रीम भी जो होता है कि विप्रो, इन्फोसिस जैसी कंपनी में काम करना। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर जो है कुछ आपके क्वेश्चन है, कुछ डाउट है, कुछ शिकायत करनी है, कुछ आपको एडवाइस देनी है तो कमेंट सेक्शन में आप दे सकते हैं। और मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।